सेमी फाइनल में अफगानिस्तान को 9 विकट से हरा कर T20 World Cup के फाइनल में पहुंची साउथ अफरीका। जीहां दोस्तों, ICC T20 World Cup 2024 का पहला सेमी फाइनल आज साउथ अफरीका और अफगानिस्तान के बीच खेला गया। जहां अफगानिस्तान के कप्तान राशिद खान ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला किया। लेकिन साउथ अफरीका की घातक गेंद बाजी के सामने अफगानिस्तान की पूरी टीम 11 दशमलव 5 ओवर में महज 56 रन पर सिमट गई। साउथ अफरीका के लिए मारको यांसन और तबरेज शमसी ने 3-3 विकेट जटके तो कगिसो रबाड़ा और एनरिक नौर्खिया ने भी 2-2 विकेट अपने नाम किये। वहीं 56 रन के मामूली लक्ष का पीछा करने उतरी। साउथ अफरीका ने एक विकेट गवाकर 8.5 ओवर में ही इसे चेस कर लिया। सैमी फाइनल में इस धमाकेदार जीत के साथ ही साउथ अफरीका ने पहली बार किसी ICC इवेंट के फाइनल में जगह बनाई। वहीं सैमी फाइनल में मिली इस बड़ी हार के बाद अफगानिस्तान के खिलाडी बेहद निराश दिखाई दिये। दोस्तों साउथ अफरीका की इस धमाकेदार जीत और फाइनल में एंट्री पर आप क्या कहना चाहोगे हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं।